Hello guys, welcome back to my channel political science की classes, myself Sonam Chauhan. So guys, आज के हमारे क्लास का टॉपिक है भारतीय संसद के कार्य और शक्तियाँ। तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे इंडियन पार्लियामेंट के पावर एंड फंक्शंस के बारे में, क्योंकि जब भी हम स्टडी करते हैं तो काफ़ी ब्रॉडली एरियाज़ का देखने को मिलता है, क्योंकि बाकी सारी जगह राज्यसभा लोकसभा की बात करेंगे जो आने वाले सेशंस में हम उसको डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है इंडियन पार्लियामेंट की पावर एंड फंक्शंस। तो फंक्शंस को, पावर को जब भी हम स्टडी करते हैं, देखते हैं, तो हमें रियलिटी में हमें ये महसूस होता है कि सच में सबसे जो पावरफुल जो ऑर्गेनाइजेशन अगर हम बोले या फिर कोई एक ऐसी ब्रांच ऐसी बोले जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, देश में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है। तो आइए चलिए जानते हैं क्या है संसद की शक्तियाँ और क्या कुछ संसद के द्वारा किया जाता है। इससे पहले वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर नए हैं, पहली बार चैनल को अटेंड कर रहे हैं तो उन्हें सब्सक्राइब जरूर करना है, नीचे बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर एक वीडियो का अपडेट का और इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अभी तक अगर पहली बार ही आप क्लास को अटेंड कर रहे हैं और एग्जाम आने वाले हैं तो उसको लेकर के जो बाकी की क्लासेस हैं वो भी अटेंड कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में क्लास सीरीज़ का लिंक मिल जाएगा, बाकी सारी क्लासेस भी वहीं पर अवेलेबल हैं। तो किसी बुक्स की या किसी नोट्स की आपको ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि यही सारी वीडियोस, लेक्चर, यही सारे जो पीडीएफ टेलीग्राम पर अवेलेबल है, यही सब कुछ क्या है, सफिशिएंट है आपके एग्जाम में काफ़ी अच्छी मार्किंग के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम व्यवस्थापन संबंधी शक्ति। देखिए, मैंने पहले भी काफ़ी बार आपको समझाया है कि कुछ पॉइंट में ऐसी पावर्स के ऐसे पॉइंट हैं जो आप बहुत सारे क्वेश्चंस में उनको इंक्लूड कर सकते हैं। अगर हम शक्तियों की बात करें, legislative power, executive power, financial power, तो ये ऐसी पावर है जो काफ़ी सारी, अगर हम प्रधानमंत्री की बात करें, राष्ट्रपति की बात करें, मुख्यमंत्री की बात करें, राज्यपाल की बात करें, इनकी अगर शक्तियाँ आती है और आपने एक ही किसी पोस्ट की शक्तियों के बारे में पढ़ा है और बाकी क्वेश्चन अगर राज्यपाल का आता है या राष्ट्रपति का आता है तो इसमें वो सारी पावर आप इंक्लूड कर सकते हैं, यानी कि वो दो तीन जो पावर के पॉइंट है वो आप इंक्लूड कर सकते हो, because of वो सारी पावर कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेट करती हैं। तो बस आपको अंदर का जो मैटर है वो थोड़ा सा चेंज करना है, वो थोड़ा समझना है, बाकी सब कुछ एग्जैक्टली एक ही जैसा रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें हम संसद की व्यवस्थापन संबंधी शक्तियाँ, यानी कि लेजिस्लेटिव जो पावर है। तो संसद को संघीय सूची और समवर्ती सूची के सभी विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है। संघीय सूची यानी कि सेंट्रल लेवल के जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, चाहे वो डिफेंस की बात करें, फाइनेंशियल की बात करें, या ओवरऑल बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जिन पर वो कानून बना सकते हैं। उसके अलावा समवर्ती सूची का मतलब होता है जॉइंट स्केड्यूल, यानी कि राज्यों के आधार पर भी और सेंट्रल लेवल के आधार पर भी कुछ कानून बनाने का जो अधिकार है, मोस्टली सारे ही कानून बनाने का जो अधिकार होता है वो भारत की संसद के पास है। तो इसके अलावा सभी संघीय क्षेत्रों के लिए संसद को सदैव ही सबसे आ, मतलब सभी विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है। संकट काल की उद्घोषणा, यानी कि अगर इमरजेंसी की कोई उद्घोषणा के अगर काल की बात करें तो राज्य सूची के विषयों पर संसद कानून बना सकती है। यानी कि अगर स्टेट लेवल पर कोई भी इमरजेंसी लागू करनी है तो वहाँ पर भी संसद की ही परामर्श लेना जरूरी होता है। जब कभी दो या दो से अधिक राज्यों की विधानमंडल प्रस्ताव पास करके संसद ने किसी विषय के बारे में कानून बनाने की प्रार्थना करे तो संसद कानून बना सकती है।
और इसी प्रकार जब राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रीय हित में संसद को राज्य सूची के किसी भी विषय पर विशेष पर, किसी भी राज्य विशेष पर कानून बनाने का अनुरोध करे, उनसे अनुरोध करे, तो वो संसद कानून बना सकती है। तो इस तरीके से वो व्यवस्थापन संबंधी शक्तियों का प्रयोग करती है। और अगर हम संसद की बात करते हैं तो संसद के लिए एक स्टेटमेंट हमेशा ही काफ़ी फेमस रहा है कि संसद गर्ल्स को बॉयज़ और बॉयज़ को गर्ल्स में कन्वर्ट करने के अलावा बाकी दुनिया के वो सारे काम कर सकती है, भारत में वो सारे काम कर सकती है। ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे वित्तीय शक्तियों के बारे में। तो संविधान यानी कि फाइनेंशियल पावर के बारे में। तो संविधान द्वारा संसद को संघीय वित्त पर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त है, यानी कि सेंट्रल लेवल पर जो फाइनेंशियल कंट्रोल है वो किसके हाथ में, वहाँ पे पार्लियामेंट के हाथ में। तो सभी कर यानी कि जितने भी टैक्स से रिलेटेड जो भी प्रस्ताव हैं, जितनी भी अनुदानों की मांगे हैं, अनुदान का मतलब होता है जो स्टेट को पैसों की हेल्प दी जाती है उनको हम नॉर्मली अनुदान बोला जाता है। तो ये सारी जितनी भी डिमांड्स होती हैं वो संसद द्वारा ही स्वीकृत होने पर प्रभावी होती हैं, क्योंकि संविधान के अनुसार विधि के प्राधिकार के बिना ना तो कर लगाया जाएगा नहीं, यानी कि ना तो टैक्स लगाया जाएगा और ना ही एकत्रित यानी कि उनका जनरेट किया जाएगा, उसको, उस रेवेन्यू को एकत्रित यानी कि इकट्ठा किया जाएगा, जब तक संसद उस पर स्टैंप नहीं लगा देती है। तो संसद की प्राकलन और लोकलेखा समिति को नियुक्त करती है और नियंत्रण महालेखा परीक्षक, जिसको हम कैग बोलते हैं, काफ़ी पावरफुल पोस्ट है, और इसके प्रतिवेदन पर भी विचार कर उचित कार्यवाही संसद के द्वारा ही कराई जाती है। संसद की स्वीकृति के बिना सरकार को राष्ट्रीय हित में खर्च का अधिकार भी नहीं होता है, यानी कि अगर सरकार कहीं पर भी और ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहती है, कहीं खर्च करना चाहती है, तो भी वो संसद में ही उस प्रस्ताव को रखेगी। अगर संसद उसे एक्सेप्ट कर लेती है और परमिशन दे देती है तो इसके बाद राज्य सरकार वहाँ पर इन्वेस्ट कर सकती है। तो ये सब चीज़ें बहुत ही आसान होती है दूसरों के लिए कहना कि राज्य सरकार के हाथ में होता है इन्वेस्ट करना, तो ये कर सकती है, लेकिन अगर हम प्रैक्टिकल इसके प्रोसेस को देखें तो काफ़ी हार्डली ये प्रोसेस होता है। संसद में उस चीज़ को रखा जाता है एंड फाइनल उसकी परमिशन के बाद ही वो सारी चीज़ें कराई जाती हैं। नंबर तीन हम बात करेंगे कार्यपालिका शक्ति यानी कि एग्जीक्यूटिव पावर। तो भारत में संघात्मक शासन प्रणाली अपनाई जाती है, संघात्मक फेडरल सिस्टम को यहाँ पे अपनाया जाता है। तो मंत्रिमंडल संसद के प्रति उत्तरदायी, यानी कि पूरी तरीके से जो मंत्रिमंडल है, जो प्रधानमंत्री की जो कैबिनेट है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, यानी कि जिसमें वो सारे सारे मिनिस्टर्स इंक्लूड किए जाते हैं, वो किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है? संसद के प्रति रिस्पॉन्सिबल है। संसद उनसे क्वेश्चनिंग करेगी किसी भी मैटर पर तो उन्हें जवाब वहाँ पे देना होता है। तो मंत्रिमंडल केवल उसी समय तक सत्तारूढ़ रह सकता है जब तक कि उसे लोकसभा का विश्वास प्राप्त है। तो पाँच साल किसी के लिए पीएम पर स्टेबिलिटी अपनी बना करके रखना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, बिकॉज ऑफ डेमोक्रेसी में कभी भी कुछ भी हो जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ऐसे में वो अपने आप को एक लोकसभा में विश्वास अपना जो कायम है वो रखने के लिए काफ़ी मेहनत उनको करनी पड़ती है। तो इसके अलावा संसद जो होती है वो अनेक तरीकों से कार्यपालिका पर कंट्रोल रखती है, उनको नियंत्रण रखती है। संसद के सदस्य अविश्वास प्रस्ताव निंदा प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव, इनके द्वारा भी सरकार पर नियंत्रण रखते हैं। वैसे इन सारे जो भी टर्मिनोलॉजी है संसद की, मैंने अलग अलग वन मिनट जी के इन political science की वीडियो लेक्चर में काफ़ी सारे वीडियोस बनाई हुई है। अगर आपने अभी तक अटेंड नहीं किया तो जाकर के अटेंड करो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको उन सबका। यानी कि वन मिनट जी के इन political science है, एक एक मिनट में ये टर्मिनोलॉजी मैंने वहाँ पर डिस्कस की हुई, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी कि confidence motion, non confidence motion, स्थगन प्रस्ताव या फिर अविश्वास प्रस्ताव या फिर शून्यकाल, ये छोटी छोटी ऐसी पार्लियामेंट्री एक्टिविटी है, प्रोसेस है जो आपको पता होनी चाहिए। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक मिल जाएगा, जाकर के चेकआउट कर सकते हो। अब इसके अलावा और बहुत सारे संसद के द्वारा काम किए जाते हैं, जैसे संसद के जो सदस्य होते हैं वो मंत्रियों से सरकारी नीतियों के संबंध में प्रश्न पूछ सकते हैं, पूरक प्रश्न पूछ सकते हैं और सरकार की आलोचना कर सकते हैं। तो संसद सदस्य बजट को अस्वीकार करके, मंत्रियों के वेतन में कटौती का प्रस्ताव स्वीकृत करके और सरकारी विधेयक में संशोधन करके अपना विरोध प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सारी एक्टिविटी, काफ़ी सारा प्रोसेस जो होता है संसद के आधार पर ही किया जाता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्थ, राज्यों से संबंधित शक्तियाँ। तो यानी कि स्टेट से रिलेटेड कुछ पावर्स संसद के पास है। तो संविधान में संसद को ये अधिकार दिया गया है कि राज्यों की इच्छा के बिना भी वह उनकी सीमाओं, उनके नामों में परिवर्तन कर सकती है। यानी कि जब अगर पार्लियामेंट चाहे तो उत्तर प्रदेश का नाम बदलकर कुछ भी रख सकती है। अगर पार्लियामेंट चाहे तो उत्तर प्रदेश का जो एरिया है, यानी कि उत्तर प्रदेश के अंदर से ही काफ़ी सारे स्टेट और क्रिएट कर सकती है। बट ये किसके हाथों में है? सिर्फ और सिर्फ संसद के हाथों में है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, इस पूरे वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपको समझना होगा कि सबसे ज़्यादा अगर पावर है तो वो संसद के हाथों में है। तो नवीन राज्य यानी कि नए राज्यों का निर्माण भी संसद के द्वारा ही किया जाता है। और किसी राज्य का अस्तित्व अगर समाप्त करना है, यानी कि उसको पूरी तरीके से फिनिश करना है, डिसमिस करना है, तो भी संसद के ही आधार पर किया जाता है। बाकी इसके अलावा संसद को भारतीय नागरिकता के निर्धारण का भी अधिकार है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फिफ्थ, संविधान संशोधन से संबंधित शक्तियां, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से रिलेटेड कुछ पावर्स हैं। तो जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होते हैं वो बेसिकली संसद के द्वारा ही पास किए जाते हैं और उनके आधार पर ही कंप्लीट होते हैं। बिना संसद की आज्ञा के संविधान में संशोधन नहीं होता। तो संविधान के अनुसार संसद को यह अधिकार है कि संविधान में भी संशोधन कर सकती है और यहाँ तक कि संविधान के संशोधन की जो भी प्रक्रिया है उसको भी संसद संशोधित कर सकती है। Is a very powerful. अगर हम ओवरऑल सारी चीज़ों की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पावरफुल जो है इस समय पर वो संसद है भारत में। नेक्स्ट हम बात करते हैं निर्वाचन संबंधी कार्य। तो निर्वाचन का मतलब इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से संबंधित जितने भी कार्य होते हैं वो भी संसद के द्वारा ही कंट्रोल किए जाते हैं। यानी कि संविधान के अनुच्छेद चौवन के अनुसार संसद को कुछ निर्वाचन संबंधी शक्तियां प्रदान की गई है। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए गठित एक निर्वाचक मंडल के एक अंश होते हैं।
बेसिकली निर्वाचन हम उस पर्सपेक्टिव से बोल सकते हैं जब कहीं पर भी आप डायरेक्टली वोट नहीं करते तो वहाँ पे निर्वाचित किए जाते हैं, जैसे राष्ट्रपति का निर्वाचन, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, तो उनका जो निर्वाचक मंडल होता है, यानी कि हमारे द्वारा चुने गए एम पी एम एल एज उस निर्वाचक मंडल के ही अंश होते हैं, तो ये कहीं ना कहीं संसद से ही रिलेट करता है। तो अनुच्छेद छियासठ के अनुसार यानी आर्टिकल 66 के अकॉर्डिंग संसद सदस्य उपराष्ट्रपति का भी निर्वाचन करते हैं। तो ये सारे सदस्य क्या करते हैं, निर्वाचन में भाग लेते हैं। अब नेक्स्ट और लास्ट यहाँ पे सेवन पॉइंट है महाभियोग का अधिकार। तो अगर महाभियोग की हम बात करते हैं, इम्पीचमेंट की बात करते हैं, चाहे वो राष्ट्रपति पर लगाया गया हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जज पर लगाया गया हो या हाई कोर्ट के जज पर लगाया गया हो, उन सब की प्रक्रिया कहाँ पर रखी जाती है, वो जो प्रस्ताव रखा जाता है वो संसद में रखा जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल किसी भी सदन में रखा जा सकता है, लोकसभा में रखा जा सकता है, राज्यसभा में रखा जा सकता है। तो संसद के दोनों सदनों द्वारा निर्धारित कुछ विशेष प्रक्रिया, यानी कि एक सिंपल प्रक्रिया नहीं होती है महाभियोग की, बहुत ही स्पेशल प्रोसेस होता है, उसके आधार पर राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है। और इसी तरीके से उच्चतम यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, उनके जितने भी जस्टिस होते हैं, जितने भी जज होते हैं, न्यायाधीश होते हैं, उन पर भी महाभियोग लगाने की सेम एज इट इज़ यही प्रक्रिया है, या उनको पद से हटाने की, तो वो भी संसद के द्वारा ही पारित की जाती है। सो ये थी कम्प्लीटली भारतीय संसद की कुछ कार्य और शक्तियाँ। अब इस कार्य शक्तियों को आप यहाँ पे स्टडी करने के बाद में आपको थोड़ा सा एनालिसिस यहाँ पे करना होगा कि सबसे ज़्यादा पावरफुल अगर हम बात करते हैं भारत में क्या है सबसे ज़्यादा शक्तिशाली, तो वो संसद है। आई थिंक सो ये जो वीडियो लेक्चर है आपको काफ़ी हद तक ये पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करना है, शेयर करना है। कोई प्रॉब्लम है, कोई ऐसा टॉपिक है जो समझ में नहीं आ रहा है, कोई कंसेप्ट है क्लियर आउट नहीं है, नीचे नीचे कमेंट्स बॉक्स में आप लिख करके बता सकते हैं। जहाँ से भी इस वीडियो को अटेंड कर रहे हैं, जिस भी राज्य से, जहाँ से भी, जिस भी एरिया से, आप नाम के साथ में शहर का नाम जरूर लिखें। अगर चैनल पर पहली बार अटेंड कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना है, नीचे बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि हर एक वीडियो का, हर एक इन्फॉर्मेशन का, हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।